आखिर लंबे समय के बाद पुलिस के हत्थे चढ़ा बैंक लूट गिरोह। पुलिस ने सुलझाया दो हज़ार बारह की बैंक लूट की वारदात को। छह साल बाद सभी आरोपी आए पुलिस की गिरफ्त में। दो को पहले पुलिस कर चुकी है गिरफ्तार और चार को करनाल पुलिस की सी आई ए वन शाखा ने किया गिरफ्तार। पकड़े गए आरोपी के पास से पुलिस ने दो देसी पिस्टल, दो लाख तीस हजार नकदी, एक जिंदा रोंद और तीन चाकू बरामद किए हैं। नीलोखेड़ी में किराए के कमरे पर बनाई गई थी योजना। यूपी से लाए गए थे हथियार। दो हज़ार बारह में नरेंद्र, अनिल व अंकुर तीनों पॉलिटेक्निक कॉलेज नीलोखेड़ी में पढ़ते थे और वहीं पर किराए का कमरा लेकर रहते थे और उसी कमरे में बैठकर पैसों की कमी को पूरा करने के लिए बैंक की लूट की योजना बना ली। आरोपी अंकुर यूपी से देसी पिस्टल व चाकू लेकर आया था, जिसने अपने साथियों के साथ मिलकर लूट की योजना बनाई और अपने पांच साथियों के साथ मिलकर गांव बरसत में हथियारों के बल पर केनरा बैंक में नौ लाख अठारह हजार की लूट की।
केनरा बैंक की जो लूट का मामला आ रहा है वो साढ़े नौ लाख का, वो भी एक जींद में पकड़ा गया करनाल का, यहाँ पर वारदात को अंजाम दिया।
वो ऐसा है, देखिए ये दो हज़ार बारह में एक केस दर्ज हुआ था तीन सौ बानवे में, अक्टूबर दो हज़ार बारह में केनरा तीस दस को जो है केनरा बैंक में लूट हुई थी,
तीस दस।
जी।
जिसके मामले में केस दर्ज था, लेकिन वो केस अभी तक अनट्रेस चल रहा था।
ओके।
तो अभी हमारे पास इनपुट थे, कुछ सोर्स इन्फॉर्मेशन आई थी, तो चार लड़के हमने इसमें राउंड अप करे हैं जो कि इसी वारदात में शामिल थे, जिसमें से एक ये रविंद्र अहलावत है, ये बबैल गांव पानीपत का है, दूसरा नरेश सैनी है, ये पलेडी गांव है घरोंडा के पास, वहाँ का है, तीसरा लोकेश, ये सफ़ीदों का, और चौथा कपिल, ये बम्बरहेड़ी गांव है असंध में। तो इन चारों को अरेस्ट किया है। तो एक तो वो हमारी वारदात जो है वो इससे ट्रेस आउट हुई है, छः साल पुरानी डकैती की जो वारदात थी, इसमें से टोटल छः लड़के इन्वॉल्व थे, चार ये हमने राउंड अप किए हैं, एक लड़का कल जींद में अरेस्ट हुआ है, हाँ, और एक लड़का जो है अम्बाला जेल में बंद है, उसका नाम अंकुर है।
सिंघानिया।
तो टोटल छः व्यक्ति इस वारदात में संलिप्त थे। इनसे भी हमने जो है दो वेपन रिकवर किए हैं तीन सौ पंद्रह बोर के, और तीन इनसे नाइफ रिकवर किए हैं, और इनसे दो लाख तीस हज़ार रुपये जो उस डकैती के थे वो भी रिकवर कर लिए गए हैं। बाकी रिकवरी हम अभी इनको कोर्ट में पेश करके और पुलिस रिमांड लेके ये नौ लाख के आसपास लेके
टोटल कितने की डकैती हुई थी?
सर उस दिन उस दौरान ये नीलोखड़ी पॉलिटेक्निक में पढ़ते थे आरोपी जो है
ये अभी हम इनसे,
सामने आई थी, उसमें मामला भी दर्ज हुआ था उसमें एस पी थे शशांक आनंद कि सी सी टी वी कैमरे लगे ही नहीं हुए थे बैंक में। शायद अगर सी सी टी वी कैमरे लगे होते तो शायद इतना लंबा समय ना लगता आरोपियों को गिरफ्तार करने में।
हाँ, क्योंकि एक और बात थी कि सेक्शन भी तीन सौ बानवे में दर्ज किया गया था, उस टाइम ये एग्जैक्ट फिगर भी नहीं पता था कि कितने लड़के इन्वॉल्व हैं, लेकिन अब इसमें सारी बात जो है काफ़ी हद तक क्लियर हो गई है, स्पष्ट है कि इसीलिए अब सेक्शन तीन सौ पचानवे जो I P C का है, जो डकैती का सेक्शन है, उसमें इनको गिरफ्तार किया गया है।